नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश मानव और आप देख रहे हैं Express News Bharat, जिद सच दिखाने की। Express News Bharat की टीम पश्चिमी उत्तर प्रदेश से कवरेज करते हुए आज सीतापुर आ पहुंची। सीतापुर 30 लोकसभा सीट है, यहां पर 13 तारीख में वोटिंग होनी है। देखना यही होगा कि यहां पर किसकी जीत और किसकी हार होती है। मेरा जो प्रोग्राम है मेरा देश मेरी सरकार, यहां पर किसकी सरकार बनेगी ये यहां की जनता तय करेगी। लेकिन इस बार देखने को ये मिल रहा है कि पूरा उत्तर प्रदेश का मन बदला बदला नजर आ रहा। तो देखना यही होगा कि इस बार यहां जनता किसको सांसद चुनती है। मेरे साथ बसपा बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी हैं, बहुत ही शानदार प्रत्याशी हैं। जिस तरीके से आपकी जो लोकप्रियता है वो काफी देखने वाली मिल रही है। देखना यही होगा कि यहाँ पर इस बार के चुनाव में कौन से चुनावी मुद्दे होंगे जो आप जनता के बीच लेकर के जाएंगे। परिचय कराएंगे तो बहुत लंबा समय लगेगा। महेंद्र सिंह यादव नाम है, पूर्व विधायक हैं आप बिसवां से। जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि ये बसपा ने जो आप पे जिम्मेदारी दी है, बसपा ने जो आपको यहाँ पर कैंडिडेट बनाया है, तो मैं इनसे बात करूंगा। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है Express News Bharat.
धन्यवाद।
क्या लग रहा है बहन जी को, ऐसा क्या लगा जो महेंद्र सिंह यादव को यहाँ पर प्रत्याशी बनाया है?
अब बहन जी को क्या लगा ये तो मैं नहीं बता सकता हूँ, लेकिन मैं आपको बताऊं कि जैसा आपने पहले कहा, मैंने जनता के बीच में काम किया है, जनता के सुख दुख में शामिल रहा हूं और जनता मुझे पसंद करती है।
मोदी जी कह रहे हैं सर अब की बार 400 पार, क्या लग रहा है उसमें कहीं टक्कर हो पाएगी?
अब मोदी जी जो कह रहे हैं उनको लग रहा होगा कहीं कि 400 पार हो जाएंगे, लेकिन जनता तो ये नहीं कह रही कि 400 पार हो जाएंगे।
क्या लग रहा है इस बार के चुनाव में कौन से मुद्दे हैं जो आप जनता के बीच लेकर के जा रहे हैं?
देखिए, जनता के बीच में बहुत सारे मुद्दे हैं। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ झूठ और झूठ का बात झूठ की बात करती है। इन लोगों ने जितने घोषणाएं की हैं उन घोषणाओं का कहीं धरातल पे कोई अता पता नहीं है और ऊपर से लेकर नीचे तक भाजपा के नेता और कार्यकर्ता भ्रष्टाचार में डूबे हुए हैं। और हालत तो ये है कि नेता इतना मस्त मस्त हो गए हैं, भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए हैं कि वो अपने कार्यकर्ता को भी नहीं देख और सुन रहे हैं।
क्या लग रहा है सीतापुर में बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं, मैंने जनता से जब बात करने की कोशिश की, यहाँ के जो सांसद हैं क्या लग रहा है उन्होंने कुछ काम नहीं किया है?
अब जब जनता से आपने बात की तो आपको खुद ही पता चल गया होगा। काम करना न करना वो तो अलग बात है, उन्होंने तो जनता को गुलाम बना रखा है।
कि जनता तो मोदी के नाम पे हमको वोट देगी ही। वो ना किसी का फ़ोन उठाते हैं, ना किसी से मिलने का काम करते हैं। ये स्थिति है और जनता ने आपको खुद बताया होगा उनके बारे में।
अयोध्या में राम मंदिर बना है, भव्य राम मंदिर का निर्माण हुआ है, बीजेपी उसको कैश करा रही, क्या लग रहा है अभी जनता के बीच जा रहे हैं तो जनता का मन आप टटोल रहे होंगे, तो क्या लग रहा है राम के नाम पर इस बार वोट कर रही जनता? क्या?
जनता राम को मानती है, हम सब लोग राम को मानते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन राम को चुनावी अखाड़े में उतार देना ये तो बीजेपी का काम है। अभी जो पीछे धारावाहिक रामायण चला, उसके जो किरदार थे, मुख्य किरदार राम, उनको मेरठ से चुनाव लड़ाया है। और मैं आप चूँकि खुद ही मेरठ पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आप आ रहे हो, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको खुद पता चल गया हो कि मेरठ में राम खुद ही हार रहे हैं चुनाव, तो और किसकी बात की जाए।
इंटरव्यू किया है मैंने राम का, तो क्या लग रहा है इंडिया गठबंधन अपना वादा कर रहा है कि बसपा कहीं नजर नहीं आ रही, सीधी टक्कर इंडिया गठबंधन और भाजपा।
देखिए, बसपा बहुत मजबूती से चुनाव लड़ने का काम कर रही है और इंडिया गठबंधन ने ये झूठ और फरेब जो फैला रखा था कि हम चुनाव लड़ रहे हैं, उसकी हवा निकल गई है। कम से कम सीतापुर में तो इंडिया गठबंधन कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है। चिराग लेकर ढूंढने से भी इंडिया गठबंधन कहीं मिलेगा नहीं।
सीतापुर में आकाश आनंद जी पे एफआईआर हुई है, जिस तरीके से लैंग्वेज का जो यूज किया गया है, क्या लग रहा है?
देखिए, आकाश आनंद जी हमारे नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं, उन्होंने जो बोला, उनके शब्द कुछ भी हों, लेकिन उनकी भावना ये थी कि जनता ऐसा चाह रही है और जनता ऐसा करने जा रही है, वही उन्होंने बोला है।
क्या लग रहा है बसपा के उत्तर प्रदेश में कितनी सीट आ रही है?
अब ये तो हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन बसपा बहुत अच्छी पोजीशन में आपको दिखेगी। और भारतीय जनता पार्टी की जो बी टीम, लोग कहते थे कि बसपा जो है भाजपा की बी टीम है, तो वो आपको खुद नज़र आ गया होगा जब बहुजन समाज पार्टी के सारे प्रत्याशी घोषित हो गए हैं। उसके बाद आपको मीडिया के लोगों को खुद पता चल गया होगा कि बी टीम कौन है, बसपा है या सपा है।
महेंद्र यादव को जनता क्यों सांसद चुनना चाहती है?
अब ये जनता बता सकती है कि वो सांसद चुनना चाहती है। मैंने तो सिर्फ जनता के सुख दुख में शामिल होने का काम किया है और उनके किसी संघर्ष में साथ खड़े होने का काम किया है।
यहाँ के जो सांसद जी हैं उन्होंने एक बात कही है कि चुनाव निपटने दीजिए फिर आपकी जांच कराएंगे, किस तरीके का आरोप आप पे लगा रहे हैं?
हमारी जांच कराएंगे? हमारी किस बात की जांच कराएंगे? और जो करा सकते हैं तो करा लें, सरकार उनकी है, प्रदेश में भी देश में भी। हमारे घर भी ईडी भेज दें, लेकिन महेंद्र यादव डरने वाले नहीं हैं। और अगर वो जांच कराने की धमकी देते हैं तो मैं खुद कहना चाहूँगा कि जांच तो उनकी होगी। अगर ऐसी कोई उनके मन में भावना हो तो जांच हम उनकी करवाएंगे।
जनता से जब मैं पूछता हूं तो जनता कहती है सांसद जी तो यहाँ आते ही नहीं हैं, वो काले शीशे चढ़ा करके चुनाव के बाद यहाँ से भाग जाते हैं, सिर्फ चुनाव में दिख रहे हैं।
तो ये तो जनता ने बता दिया, तो अब मुझे कुछ इस पे कहना ही नहीं है आपको।
आप भी जा रहे होंगे बीच में। अच्छा, गांव में मैं किसानों की जब बात करता हूं, भाजपा सरकार कह रही है कि हमने किसानों की आय दोगुनी कर दी है, लेकिन गांव में छुट्टा आवारा पशु है, एक बहुत बड़ी समस्या है, आप भी उसको फेस कर रहे हो।
किसानों की कोई आय वाय दुगनी नहीं हुई। मैंने पहले ही आपसे कहा कि भाजपा सिर्फ झूठ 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 बोलती है, कोई आय वाय दुगनी नहीं हुई। उल्टे किसानों को ये छुट्टा जानवर की समस्या दे दी गई है मुफ्त गिफ्ट में भाजपा की सरकार की तरफ से। और देश के प्रधानमंत्री 2019 के चुनाव में जब उत्तर प्रदेश में घूम रहे थे तो वो ये वादा करके गए थे, आज वो गारंटी लेते घूम रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री जी, आपके उस वादे का क्या हुआ? उसकी गारंटी कौन लेगा कि जो आप बोल गए थे ये छुट्टा जानवरों की समस्या है और इसका हम इंतजाम करेंगे कुछ, आज तक नहीं कुछ हुआ, पाँच साल बीत गए। तो देश के प्रधानमंत्री झूठ बोल बोल रहे हैं, तो अब जनता किससे क्या उम्मीद करे।
उन्होंने ये भी वादा किया था कि दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे। उत्तर प्रदेश में मैं देख रहा हूं जितने भी पर्चे हुए सारे के सारे लीक हो।
पर्चे लीक नहीं होते हैं। <clears throat> मैं आपको बताऊं, पहले भी तो इम्तिहान होते थे, कोई पर्चा लीक होता था क्या? इन लोग को नौकरी देनी नहीं किसी को, सिर्फ दिखावा करना है कि हम नौकरी देना चाहते हैं, दे रहे हैं। जैसे ही पर्चा हो जाता है वैसे ही ये लोग खुद अपने तरफ से मीडिया में ये हवा फैला देते हैं कि पर्चा लीक हो गया, पर्चा लीक हो गया, और उसके बाद परीक्षा निरस्त हो जाती है और भर्ती भी निरस्त हो जाती है।
तो क्या लग रहा है आपकी टक्कर किसके साथ है?
मेरी टक्कर किसी के साथ नहीं है। और सीतापुर में जनता से आप मिले हो तो जनता ने आपको खुद बता दिया है कि कौन कहाँ पे है।
क्या लग रहा है कितने वोटों से जीत हो सकती है आप?
अब ये तो चार जून को पता चलेगा, लेकिन मैं ये निश्चित रूप से आपको बताना चाहूँगा कि बहुजन समाज पार्टी की ऐतिहासिक विजय होने जा रही है।
कोई आखिरी मैसेज देना चाहते हो जो आप जनता को?
जनता को मैं ये कहना चाहता हूं कि पीछे विधायक के कार्यकाल में जिस तरह हम उनके सुख दुख में शामिल होते रहे हैं, आगे भी उनके सुख दुख में शामिल होते रहेंगे और उनके किसी भी संघर्ष के समय पे उनसे कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहने का काम करेंगे।
यही हमारा संदेश है।
जिस तरीके से आपने देखा मेरे साथ महेंद्र सिंह यादव जी मौजूद थे, जिस तरीके की आपकी जो लोकप्रियता है, जब आप विधायक थे तो जितना आसान आपसे मिल पाना होता था, यहाँ की जनता ने मुझे बताया सीतापुर के किसी भी विधायक से मिलना इतना आसान नहीं होता है। रात में जब भी आप इनको कॉल करेंगे तो लगातार आपका कम्युनिकेशन जनता के बीच रहता है। तो इस बार यहाँ की जनता का मन बदला बदला नजर आ रहा है, लेकिन देखना यही होगा कि यहाँ पर तेरह तारीख में वोटिंग है, क्योंकि मोदी जी ने जिस तरीके से लोगों को दो बार झूठ बोल करके सत्ता पे काबिज हुए, वो इस बार मोदी जी का झूठ चलने वाला नहीं है। लेकिन देखना यही होगा कि तेरह तारीख में यहाँ वोटिंग है, यहाँ पर किसकी जीत और किसकी हार होती है, सीतापुर में इस बार किसकी सरकार बनती है। आप लोग देखते रहिए Express News Bharat, जित सच दिखाने की।